जिंदगी खेलती भी उसी के साथ है जो खिलाड़ी बेहतरीन होता है। दर्द सबके एक से हैं मगर हौसले सबके जिंदा हैं। कोई हताश होकर बिखर जाता है तो कोई संघर्ष करके निखर जाता है। स्वागत है दोस्तों हमारे इस खूबसूरत से channel Satish Chauhan study point में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हिंदी कक्षा बारह पद्य पाठ एक पवन दूतिका के भाग तीन के बारे में अध्ययन करेंगे। तो आइए बिना देरी किए हुए शुरुआत करते हैं। जाते जाते पहुँच मथुरा धाम में उत्सुक हो, जाते जाते पहुँच धाम में उत्सुका हो, न्यारी शोभावर नगर की देखना मुग्ध हो न, तू होवेगी चकित लख के मेरु से मंदिरों को, आभा वाले कलश जिनके दूसरे अर्क से हैं, देखे पूजा समय मथुरा मंदिरों मध्य जाना, नाना वाद्यों मधुर स्वर की मुग्धता को बढ़ाना, कीमा लेके रुचिर तरु के शब्दकारी फलों को, धीरे धीरे मधुर रव से मुग्ध हो हो बजाना, तू देखेगी जलद तन को जा वहीं तदगता हो, होंगे लोने नयन उनके ज्योति उत्कीर्णकारी, मुद्रा होगी बर बदन की मूर्ति सी सौम्यता की, सीधे साधे वचन उनके सिक्त होंगे सुधा से, सीधे साधे वचन उनके सिक्त होंगे सुधा से। तो इस पद्यांश में कवि कह रहे हैं कि राधिका जी पवन दूतिका से कहती हैं, जाते जाते पहुंच मथुरा धाम में उत्सुका। राधा पवन दूतिका को समझा रही हैं कि जब तुम मथुरा पहुंचे तो वहां के पवित्र मंदिरों की भव्य सुंदरता को देखना पर भूलना मत, यानी तुम उसकी सुंदरता को देख लेना। देखिए, जाते जाते पहुंच मथुरा धाम में उत्सुका हो कि हे पवन दूतिका, जब तुम आगे रास्ते में जाओगी तब तेरे मार्ग में मथुरा नगरी भी पड़ेगी, तू जाते जाते उसकी शोभा देखना मत भूलना।
न्यारी शोभा वर नगर की देखना मुग्ध होना। न्यारी शोभा बहुत ही प्यारी सुंदरता वर नगर की, श्रेष्ठ नगर की देखना और मुग्ध हो जाना। कि कह रही हैं कि जब तुम मथुरा नगरी में पहुंचोगी तब वहां की भव्यता तुझे स्वयं ही देखने के लिए उत्सुक बना देगी। तब तुम अपनी नगरी देखने की उत्सुकता दबाना मत, बल्कि उस नगरी की सर्वोत्तम और मनोमुग्धकारी शोभा को देखकर उस पर मुग्ध होना न भूलना। तू होवेगी चकित लख के मेरु के मंदिरों से। आगे बता रही हैं कि तू होवेगी मीन्स तू हो जाएगी, चकित माने आश्चर्यचकित, लख माने देखकर, मेरु माने सुमेरु पर्वत के मंदिरों को। कि बता रही हैं कि हे पवन दूतिका, तुम जब वहां दूसरे सूर्य के समान चमकती आभा वाले कलश जिनके दूसरे अर्क से हैं, अर्क मतलब सूर्य के समान, कलश माने कलश, आभावान माने चमकती सौंदर्य से परिपूर्ण। ये कह रहे हैं कि तू जब वहां दूसरे सूर्य के समान चमकती आभा वाले कलशों से युक्त सुमेरु पर्वत जैसे विशाल और ऊंचे पर्वत को देखेगी, तब तेरे आश्चर्य का ठिकाना नहीं रहेगा। तुम सोचोगे कि यह कैसा सूर्य आ गया है, कि कहीं यह सूर्य तो नहीं। देखे पूजा समय मथुरा मंदिरों मध्य जाना। आगे पवन दूतिका से राधिका करें कि देखे पूजा समय, कि पूजा के समय मथुरा मथुरा के मंदिरों के बीच जाना। कि हे दूतिका, तुम मथुरा में थोड़ा ठहरना और पूजा के समय वहां के मंदिरों में जाकर नाना वाद्यों, नाना माने विभिन्न प्रकार के वाद्यों माने यंत्रों, मधुर स्वर माने मीठी आवाज की मुग्धता को बढ़ाना। कह रही हैं कि तुम वहां बजने वाले विभिन्न वाद्यों की मधुरता को अपना मधुर स्वर प्रदान करके उनकी मधुरता में वृद्धि करना। कीवा ले के रुचिर तरु के शब्दकारी फलों को धीरे धीरे मधुर रव से मुग्ध हो हो बचाना। कीवा मिस अथवा लेके मिस लेकर, रुचिर माने सूखे, तरु माने फल, तरु माने पेड़ के शब्दकारी फलों को धीरे धीरे हल्के हल्के मधुर रव से मीठी ध्वनि से मुग्ध हो हो बजाना। कि आगे पवन दूतिका से राधिका जी कह रहे हैं, यदि तुम यह नहीं कर पाओगी तब तुम वहाँ के मंदिर परिसरों में खड़े विविध प्रकार के वृक्षों में से अपनी पसंद के वृक्ष का चयन करके उसके फल फूल पत्ती अथवा तने से शब्द रूपी फल को ग्रहण करके धीरे धीरे बहते हुए मधुर ध्वनि के साथ मुग्ध हो होकर अपना राग अवश्य बजाना।
तो काव्यगत सौंदर्य के अंतर्गत इसमें भाषा खड़ी बोली, शैली प्रबंधात्मक, अलंकार, उपमा तथा अनुप्रास, रसशांत, गुण प्रसाद है, छंद मंद आक्रांता है। आइए आगे देखते हैं। तू देखेगी जलद तन को जा वहीं तदगता हो, होंगे लोने नयन जिनके ज्योति उत्कीर्णकारी, मुद्रा होगी वर बदन की मूर्ति की सौम्यता की, सीधे साधे वचन उनके सिक्त होंगे सुधा से, नीले फूले कमल दल सी गात की श्यामता है, पीला प्यारा वसन कटी में पहनते हैं फबीला, छूटी काली अलक मुख की कांति को है बढ़ाती, सदवस्त्रों में नवल तन की फूटती सी प्रभा है। तू देखेगी जलद तन को जा वहीं तदकता हो। इस पद्यांश में राधिका पवनदूतिका को मथुरा में स्थित अपने प्राण प्यारे श्री कृष्ण की पहचान बताते हुए कह रही हैं। क्या कह रही हैं, आइए देखते हैं। तू देखेगी मिस तू देखेगी, जलद माने बादल, तन माने शरीर वाले, जा वहीं तदकता हो। कि हे पवन, मथुरा के वातावरण में स्वयं को ढालकर स्वयं भी वैसी हो जाकर तू वहां बादलों के समान काले वर्ण वाले श्री कृष्ण को देखेगी। होंगे लोने माने सुंदर, नयन माने आंखें, उनकी ज्योति उत्तीर्णकारी माने ज्योति को फैलाने वाली। कि जब तुम भगवान श्री कृष्ण को देखोगी तो वह बादल के समान काले रंग के दिखाई देंगे, परंतु उनकी आंखें बहुत सुंदर होगी। ऐसा लगेगा कि मानो वे अपनी आंखों से प्रकाश बिखेर रहे हैं, चारों तरफ उजाला कर रहे हैं। मुद्रा होगी वरबदन की मूर्ति सी सौम्यता की। मुद्रा माने स्थिति होगी वरबदन एक श्रेष्ठ वदन की मूर्ति के समान, सौम्यता माने सुंदर। आगे कह रही हैं कि उनके श्रेष्ठ मुख की भाव भंगिमा तुझे किसी भव्य मूर्ति की सौम्य मुख मुद्रा के समान दिखाई देगी। सीधे साधे वचन उनके सिक्त होंगे सुधा से। सीधे साधे माने एकदम सीधी सरल वचन माने भाषा, सिक्त माने घुले मिले होंगे, सुधा माने अमृत के समान। और कह रही हैं कि जब तुम उनके वचनों को सुनोगी तो उनके सीधे साधे वचन तुम्हें प्रेम के अमृत रस से सींचे हुए लगेंगे। नीले फूले कल दल कमल दल की गात की श्यामता है। आगे कह रही हैं कि नीले माने नीले फूले कमल, नीले रंग के फूले हुए कमल, दल माने समूह, गात माने शरीर की श्यामता माने सांवलापन।
कि हे पवन, नीले खिले कमल पुष्पों के समूह की श्यामलता के समान ही उनके शरीर की श्यामल छवि है। अर्थात उनका सांवला रंग ऐसा मनोरम है जैसे नीले कमल पुष्पों के समूह की श्यामलताएं अत्यंत मनोरम होती हैं। पीला प्यारा वसन कटी में पहनते हैं फबीला। पीला मिस पीले रंग का, प्यारा माने सुंदर, वसन माने वस्त्र, कटी माने कमर में पहनते हैं फबीला। कि आगे बता रहे हैं कि वे श्री कृष्ण अपने शरीर पर अत्यंत आकर्षक पीला सुंदर वस्त्र अपनी कमर में धारण किए रहते हैं। छूटी काली अलक मुख की कांति को है बढ़ाती। छूटी काली अलक बालों की एक लट मुख की यानी मुख की क्रांति माने चमक को बढ़ाती। आगे बता रही हैं, उनके माथे पर लटकती बालों की एक लट उनके मुख की शोभा में वृद्धि करती रहती है। सदवस्त्रों में नवलतन की फूटती सी प्रभा। सदवस्त्रों माने अच्छे वस्त्रों में नवलतन माने नए शरीर की फूट सी फूटती प्रभा है। यानी बता रही हैं कि उनके सुंदर वस्त्रों से उनके रमणीय शरीर, सुंदर शरीर की कांति उत्कीर्ण होकर वहां के वातावरण को मनोहर बना रही होगी। तो दोस्तों, काव्यगत सौंदर्य के अंतर्गत अलंकार, उपमा एवं अनुप्रास है, रस श्रृंगार रस है, छंद मंदाक्रांता है, शब्द शक्ति अविद्या है, गुण प्रसाद है। ठीक है, तो नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय, धन्यवाद, थैंक्स फॉर वॉचिंग।